सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका to the second session of the revision of SA 240। जैसे मैंने आपको वादा किया था सर, जो फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स हैं, जो फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स हैं of fraudulent financial reporting FFR, fraudulent financial reporting, वो हम इस रिवीजन में कवर करेंगे। सबसे पहले सर एक बात बताओ, फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करी क्यों जाती है? जनरली कंपनी की चार चीजों से खेलने के लिए, यानी जो कंपनी का रेवेन्यू है, जो कंपनी के खर्चे हैं, जो कंपनी के एसेट्स हैं, जो कंपनी के लायबिलिटीज हैं, इनको कहीं ना कहीं ऊपर नीचे करने के लिए, इनको कहीं ना कहीं ऊपर नीचे करने के लिए कंपनी क्या करती है? फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करती है। अब इसके पीछे के रीजंस क्या हैं? अब इसके पीछे के रीजंस क्या हैं सर? उन्हीं रीजंस को हम प्यार से बोलते हैं fraudulent financial fraud fraud risk factors. अब ये जो फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स है जनरली तीन प्रकार के होते हैं सर, इनका नाम होता है Rio, Rio de Janeiro. Sir Rio का क्या मतलब है? आर फॉर रैशनलाइजेशन, यानी जो कंपनी के बंदे हैं उनका एटीट्यूड ऐसा है, उनकी रैशनलाइजेशन ऐसी है जिस वजह से वो फ्रॉड कर रहे हैं। आई का क्या मतलब होता है? इंसेंटिव, इंसेंटिव और प्रेशर, यानी बंदा मजबूरी में कर रहा है या उसको पास कुछ इंसेंटिव है ये फ्रॉड करने का। ओ का मतलब होता है सर अपॉर्चुनिटी, यानी उसको मौका मिला है, मौका मौका फ्रॉड करने का। तो तीन रीजंस हो सकते हैं, रैशनलाइजेशन और एटीट्यूड, बंदे का एटीट्यूड ही खराब है इसलिए फ्रॉड कर रहा है, या उसके पास कोई इंसेंटिव या प्रेशर है फ्रॉड करने का, या कोई अपॉर्चुनिटीज है। अब इसी के तीन एग्जाम्पल दे रखे हैं, देखो क्या कहता है। कहता है अगर किसी थर्ड पार्टी ने एक्सपेक्टेशंस क्रिएट कर रखी है, सर ये थर्ड पार्टी कौन है? थर्ड पार्टी वो है जिससे आपको इक्विटी लेनी है। तो अगर आपको मार्केट से इक्विटी उठानी है, शेयर कैपिटल से पैसा उठाना है, तो मार्केट एक्सपेक्ट करेगी आपके प्रॉफिट ज्यादा हो। So this creates a pressure on the company to do fraud. ये कहीं ना कहीं कंपनी पे प्रेशर क्रिएट करता है, ठीक है sir, this is a reason. Second चीज कहता है कि जो मैनेजमेंट के बोनस है ना, ये बोनस तभी मिलेंगे जब वो अनरियलिस्टिक प्रॉफिट टारगेट्स मीट करेगी। क्या मैं कह दूं इससे मैनेजमेंट के ऊपर एक इंसेंटिव आ गया कि अगर आप प्रॉफिट्स मीट करोगे तो हम आपको बोनस देंगे। सो दिस क्रिएट्स इंसेंटिव, ये मैनेजमेंट को इंसेंटिवाइज करता है फ्रॉड करने के लिए, ठीक है सर। एंड थर्ड पॉइंट क्या है? एंटिटी के कंट्रोल्स ही खराब हैं। तो जब कंट्रोल्स खराब है तो फ्रॉड आसानी से हो जाएगा, फ्रॉड कोई पकड़ेगा भी नहीं, तो इसको कहते हैं अपॉर्चुनिटी। कहीं ना कहीं this creates an opportunity to cover fraud. तो ये आपने तीन बातें समझनी है, प्रेशर, इंसेंटिव, अपॉर्चुनिटी, ठीक है सर। अब कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं, इन एग्जांपल्स को बस आप इसी नजरिए से पढ़ना कि आपको इन सबकी अच्छे से अंडरस्टैंडिंग लेके चलनी है। बिकॉज अभी जो आईसीएआई का ट्रेंड चल रहा है सर, वो क्या कहना चाहता है? आईसीएआई चाहती है कि अगर आपने चीजों को प्रॉपरली अंडरस्टैंड कर रखा होगा तो जो आईसीएआई आपको केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन देगी वो आप इजीली कैटर कर पाओगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। और मेरी कोशिश रहेगी इस टॉपिक के रिगार्डिंग दो केस स्टडीज आईसीएआई ने जो आपके मटेरियल में डाली हैं वो दोनों भी हम कवर करके चले ताकि एकदम आपको बढ़िया वाला कॉन्फिडेंस आ जाए। सबसे पहले सर बात करते हैं इंसेंटिव और प्रेशर की। कैसे एक प्रेशर आ सकता है कंपनी में टू डू फ्रॉड? तो ये कहता है प्रेशर तीन रीजंस की वजह से आ सकता है। सर ये तीन रीजंस क्या है? पहला रीजन है इंडस्ट्री की वजह से, पहला रीजन है इंडस्ट्री की वजह से। दूसरा रीजन है एंटिटी की खुद की हरकतों की वजह से, जो एंटिटी की ऑपरेटिंग कंडीशंस हैं उसकी वजह से, एंड तीसरा कहता है इकोनॉमिक कंडीशंस की वजह से। तो ये तीन कंडीशंस आपने जाननी है, तीन रीजंस जिसकी वजह से कंपनी पे प्रेशर आ सकता है, इकोनॉमिक, इंडस्ट्री और ऑपरेटिंग कंडीशन। सबसे पहले सर बात करते हैं इंडस्ट्री की। इंडस्ट्री का मतलब होता है कंपटीशन और कस्टमर्स। कंपटीशन और कस्टमर्स, ये कहता है आपका कंपटीशन इतना ज्यादा हो गया ना कि बैंड ही बज गई है, कहीं ना कहीं बैंड ही बज गई है, आपके मार्जिन्स वगैरह सब कम हो गए हैं। क्योंकि मार्जिन्स कम हो गए हैं, प्रॉफिटेबिलिटी कम हो गई है, तो आपको अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में हेरा फेरी करनी पड़ रही है ताकि आप उनको प्रॉफिट्स को ज्यादा दिखा सको। ठीक है सर। दूसरी चीज ये कह रहा है कंपटीशन तो ठीक है, इसके अलावा सर क्या हो रहा है, कस्टमर डिमांड भी कम हो गई है। अब क्योंकि कस्टमर डिमांड कम हो गई है, बिजनेस फेलियर्स हो रहे हैं, तो अगेन आपको अपने फाइनेंशियल्स की गुडी गुडी पिक्चर दिखाने के लिए, अच्छे से दिखाने के लिए फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करनी पड़ रही है। ठीक है सर। अगली चीज ये कहता है कि जो बाकी कंपनीज है ना आपकी इंडस्ट्री में, these are just like your competitor, जो बाकी कंपनीज है इंडस्ट्री में उनके कंपैरिजन में या तो आपकी ग्रोथ बहुत ज्यादा तेज हो गई है। अब सर रैपिड ग्रोथ तो अच्छी बात होती है, हमेशा नहीं, हमेशा नहीं। अगर किसी कंपनी की बहुत ज्यादा रैपिड ग्रोथ हो गई है ना, चांसेस आर कि उसके बाद वो स्टेगनेंट हो जाएगी, या तो स्टेगनेंट हो जाएगी या डिक्लाइन हो जाएगी। तो if there is a rapid growth, again sir यहां पे क्या है, एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है कि हमें अब इस ग्रोथ को कंटिन्यू रखना है। अब उस ग्रोथ को कंटिन्यू रखने के लिए वो गलत गलत तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना सकती है। हाँ सर। इसी तरह से अगर इसकी अनयूजुअल प्रॉफिटेबिलिटी है और ये प्रॉफिट्स को स्टेबलाइज करना चाहती है, तो वो स्टेबलाइजेशन के लिए भी ये उल्टे सीधे तरीके कर सकती है, so that fraudulent financial reporting की जाए। तो आपने बस ध्यान रखना है, ये तीन रीजंस हैं जो कौन से हैं सर, इंडस्ट्री वाले। तो मैंने इंडस्ट्री को पीले में रखा था, इन तीनों रीजंस को भी पीले में रखा है। एक हो गया हाई डिग्री ऑफ कंपटीशन, दूसरा क्या हो गया सर, दूसरा हो गया कस्टमर, यानी कस्टमर की डिमांड कम हो रही है और बिजनेस फेलियर्स हो रहे हैं। एंड तीसरा कहता है जो बाकी कंपनीज है ना उनके कंपैरिजन में आपके प्रॉफिट, आपकी जो ग्रोथ है वो बहुत ज्यादा हुई है। अब उस ग्रोथ को आगे दिखाने के लिए आपको गलत से गलत तरीके से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ेंगे, प्लस अनयूजुअल प्रॉफिटेबिलिटी का केस है। सर आपने कहा था ऑपरेटिंग वाले भी होंगे, मैंने कहा हाँ ऑपरेटिंग वाले भी दो पॉइंट है। एक आपको हो रहे हैं ऑपरेटिंग लॉसेस, इतने ऑपरेटिंग लॉसेस हो रहे हैं कि आपकी कंपनी का दिवालिया निकल सकता है, बैंकरप्टसी होने वाली है, ओ माय गॉड। या फिर, या फिर आपका फोर क्लोजर हो जाएगा। फोर क्लोजर मतलब सोचा था सालों साल काम करेंगे, आप तो महीने भर भी नहीं चल पाए। या आपका हॉस्टाइल टेक ओवर हो जाएगा, यानी कंपनी की इतनी बैंड बजी हुई कोई उठा के ले जाएगा, कोई ना कोई टेक ओवर कर लेगा। ठीक है, जैसे अभी रिसेंटली क्या हुआ था, ब्लिंकिट, ब्लिंकिट की थोड़ी सी बैंड बजी हुई थी, तो सर किसने टेक ओवर किया, इसको जोमेटो ने टेक ओवर कर लिया। समझ गए सर। इसी तरह ये कह रहा है जो आपके ऑपरेटिंग कैश फ्लोज है ना वो भी नेगेटिव हो रहे हैं, तो या तो ऑपरेटिंग लॉसेज हो रहे हैं या ऑपरेटिंग कैश फ्लोज नेगेटिव हो गए, ये दोनों भी प्रेशर क्रिएट करते हैं मैनेजमेंट पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की एक गुडी गुडी पिक्चर दिखाने की। एंड इसके बाद आता है सर इकोनॉमिक फैक्टर्स। इकोनॉमिक में बस आप इतना समझना, इकोनॉमी में बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं, रोज टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है, तो जैसी टेक्नोलॉजी चेंज होती है, अगर कोई कंपनी ने टेक्नोलॉजी चेंज नहीं करी तो उसके तो प्रोडक्ट ऑब्सोलीट हो जाएंगे, अगर प्रोडक्ट ऑब्सोलीट हो गए तो उसकी इन्वेंट्री की वैल्यू कम हो जाएगी। अब अगर वो इन्वेंट्री की वैल्यू ज्यादा नहीं दिखाएगी तो सर प्रॉफिटेबिलिटी पे इंपैक्ट आ सकता है। अगर उसने इन्वेंट्री को गलत तरीके से ज्यादा नहीं दिखाया तो प्रॉफिटेबिलिटी पे इंपैक्ट आ सकता है। सो ये कहता है changes in technology can make the products obsolete, plus interest rates में भी जब चेंजेस आते हैं तो कहीं ना कहीं कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी पे इंपैक्ट आ जाता है। तो चेंजेस वाली बात आप ध्यान रखेंगे, changes in the economy. Plus ये कहता है इकोनॉमी में क्या-क्या हुआ है सर, नई अकाउंटिंग रिक्वायरमेंट्स आ गई हैं, जैसे कि इंड एएस 116। जब इंड एएस 116 आया था तो कई सारी एयरलाइन कंपनीज को बहुत सारे लॉसेस दिखाने पड़े थे। जैसे ही इंड एएस 116 आया था कई सारी एयरलाइन कंपनीज को लॉसेस दिखाने पड़े थे। सर क्यों? क्योंकि उनको डेप्रीसिएशन भी दिखानी पड़ी एयरक्राफ्ट्स पे, प्लस उनको फाइनेंस कॉस्ट भी पीएनएल में दिखानी पड़ी। तो जब डेप्रीसिएशन और फाइनेंस कॉस्ट दोनों साथ में पीएनएल में आए तो बैंड बज गई, बहुत ज्यादा लॉसेस दिखाने पड़े थे। तो ये कहते हैं कोई नई अकाउंटिंग, स्टैट्यूटरी या रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है तो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे इंपैक्ट आ सकता है, जिसकी वजह से कंपनी अब फाइनेंशियल्स में चीजें ऊपर नीचे कर सकती है। तो ये आपने बस तीन पॉइंट्स को ध्यान रखना है, एक तो इकोनॉमी वाले फैक्टर्स, एक इंडस्ट्री वाले फैक्टर्स और एंटिटी की ऑपरेटिंग कंडीशंस वाले फैक्टर। जो ऑपरेटिंग कंडीशंस वाले फैक्टर है उसका तो आपको पता ही है, ऑपरेटिंग लॉसेस और ऑपरेटिंग कैश फ्लोज, बस इन बातों को ध्यान रखना। इंडस्ट्री वाले फैक्टर्स में क्या आएगा, कॉम्पिटिटर्स, कस्टमर्स, बाकी कंपनीज के कंपैरिजन में आपकी ग्रोथ बहुत ज्यादा रैपिड। इकोनॉमी में क्या आएगा, इकोनॉमी में बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं, changes in the technology, product obsolescence, ये सारी बातें आपके इसमें आ जाएँगी। अब सर एक बात बताओ, और प्रेशर कैसे आता है? मैंने कहा pressure comes from the third parties. As a CA student हमको ये बात तो बहुत अच्छे से पता है। तो ये कहता है जो थर्ड पार्टीज है ना, वो प्रेशर क्रिएट करते हैं दो चीजों से, एक तो रिक्वायरमेंट से और एक एक्सपेक्टेशन। अगर आप ये रिक्वायरमेंट और एक्सपेक्टेशन ही ध्यान रख लोगे ना, आपको ये चारों पॉइंट्स हमेशा ध्यान रहेंगे। सर क्या क्या? सबसे पहले बात करते हैं expectation of third party. Sir ये कौन थर्ड पार्टीज है जो एक्सपेक्टेशन क्रिएट करते हैं? क्या आपने कभी जी बिजनेस देखा है, सीएनबीसी आवाज देखा है, सीएनबीसी टीवी 18 देखा है? हाँ सर। जब भी कोई लिस्टेड कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स आते हैं तो क्या उससे पहले जो ट्रेड एनालिस्ट होते हैं वो बताते हैं यार हमारी एक्सपेक्टेशन है इस बार कंपनी का जो रेवेन्यू है ये 20% बढ़ेगा, हमारी एक्सपेक्टेशन है कंपनी का रेवेन्यू 10% बढ़ेगा। प्लस आपने एनालिस्ट के अलावा इनका नाम सुना होगा एफआईआई और DII, foreign institution investor, domestic institution investor, इनकी भी एक्सपेक्टेशन होती है। इसी तरह आपके जो क्रेडिटर्स है, बाकी एक्सटर्नल पार्टीज है, इनकी एक्सपेक्टेशन होती है। तो आपने इनकी एक्सपेक्टेशंस मीट करनी है। सर अगर एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं करी तो क्या होगा? एडवर्स इफेक्ट्स होंगे। आपने याद रखना, एक्सपेक्टेशंस मीट नहीं करी तो बुरे इफेक्ट होंगे। सर बुरे इफेक्ट किसके? बुरे इफेक्ट किन दो चीजों पे आ सकते हैं? मैंने कहा सोचो अगर आपकी कंपनी का कोई मर्जर होने वाला था, आपकी कंपनी का कोई मर्जर होने वाला था, जैसे ही आपने लॉसेस दिखाए सामने वाले ने मना कर दिया, सामने वाले ने कहा ऐसी बेकार कंपनी के साथ मैं तो मर्जर नहीं कर रहा। तो ये कहता है adverse effect can have an impact on your business combination. Plus अगर आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट दे रहा था तो कहता है यार ऐसी लॉसेज वाली कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दूँगा तो ये तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट पूरा ही नहीं करेगी, तो जो आपको कॉन्ट्रैक्ट वगैरह अवार्ड हो रहे थे वो भी नहीं होंगे। तो ये एडवर्स इफेक्ट क्रिएट कर सकता है। तो पहला पॉइंट बस ध्यान रखना, एक्सपेक्टेशन। अगर एक्सपेक्टेशन मीट नहीं हुई तो वो एडवर्स इफेक्ट क्रिएट करेगा। अब सर ये रिक्वायरमेंट किसकी है? मैंने कहा requirement of the stock exchange, requirement of the securities regulator जैसे कि सेबी। ये कह रहे हैं आपको लिस्टिंग रिक्वायरमेंट्स या डेट वाली कोवेनेंट्स वगैरह मीट करने पड़ते हैं। लिस्टिंग रिक्वायरमेंट कब? जब आपको इक्विटी से पैसा उठाना है। ओ, डेट के कोवेनेंट कब मीट करने, डेट की टर्म्स एंड कंडीशन कब मीट करने, जब डेट से पैसा उठाना है। सर बट पैसा उठाना क्यों है? क्योंकि आपको पैसा चाहिए, क्योंकि आपको पैसा चाहिए बड़े बड़े मोटे मोटे खर्चे करने के लिए। जैसे आपको कोई हैवी प्लांट एंड मशीनरी खरीदनी है, आपको कोई research एंड डेवलपमेंट का खर्चा करना है, कुछ भी हो सकता है। So you need to obtain additional debt और equity financing for any major research and development expenditure और एनी कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो मैंने आपको कहा था ना, बस दो बातें ध्यान रखना, रिक्वायरमेंट और एक्सपेक्टेशन। इधर देखो, एक्सपेक्टेशन वाला पॉइंट क्या है, आपको थर्ड पार्टी की एक्सपेक्टेशन मीट करनी है, नहीं करेंगे तो एडवर्स इफेक्ट, नहीं करेंगे तो एडवर्स इफेक्ट, यानी जो आपका बिजनेस कॉम्बिनेशन या कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला था वो नहीं मिलेगा अगर बेकार रिजल्ट दिखाया तो। ठीक है सर। उसके अलावा, उसके अलावा सर पॉइंट क्या था, रिक्वायरमेंट, यानी आपको लिस्टिंग रिक्वायरमेंट या डेट की रिक्वायरमेंट मीट करनी। क्यों? क्योंकि आपको पैसा चाहिए, आपको चाहिए एडिशनल इक्विटी या डेट फाइनेंसिंग ताकि आप कैपिटल एक्सपेंडिचर कर सको या research एंड डेवलपमेंट। इसी के ऊपर जो केस स्टडी है हम जस्ट थोड़ी सी देर में करने वाले हैं, तो ध्यान रखना ये पॉइंट। ठीक है सर। इसके अलावा ये क्या कहता है, देखो ये कहता है कई बार जो पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन है ना, अब सर ये पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन किसकी, इन्हीं दो बदमाशों की जिनको तुम पूरे audit में देखते आए हो, मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी। इन दोनों की पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन ऐसी है कि इस पे थ्रेट आ गया है due to the entity's financial performance. मुझे एक बात बताओ, परफॉर्मेंस किसकी खराब है? एंटिटी की। इनकी पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन पे क्यों थ्रेट आ गया? क्योंकि इनका पर्सनल फाइनेंशियल इंटरेस्ट है। एक बात बताओ ना, बैंड बजी एंटिटी की, मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी को क्यों हार्ट अटैक आ रहा है सर? क्योंकि इनका पर्सनल फाइनेंशियल इंटरेस्ट है। तो आपने ध्यान रखना है कि इनकी बैंड तभी बजेगी जब इनका कुछ सिग्निफिकेंट फाइनेंशियल इंटरेस्ट होगा, यानी इन्होंने भी कंपनी में पैसे लगा रखे हैं, या तो डायरेक्टली लगा रखे हैं या इनडायरेक्टली लगा रखे हैं। इनडायरेक्टली मतलब इन्होंने कंपनी की डेट्स के लिए गारंटी दे रखी है, इन्होंने कंपनी की डेट्स के लिए गारंटी दे रखी है, यानी अगर कंपनी ने नहीं पे किया तो मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी का गला पकड़ेंगे। ये कहता है personal guarantees for the debts of the entity. तो आप ध्यान रखना, इनकी पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन कंपनी की परफॉर्मेंस से थ्रेटन क्यों हो रही है? बिकॉज इन दोनों का डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट है। इन दोनों का आप ऐसा कह सकते हो पर्सनल, ओहो, पर्सनल फाइनेंशियल इंटरेस्ट है sir. Personal financial interest can be direct, it can be indirect. Indirect क्यों? क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं गारंटी दे रखी है। जितना फील से पढ़ोगे उतना आपको ये बातें ध्यान रहेंगी और मजा आएगा। ठीक है सर। और बताओ कैसे पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन कंपनी पर डिपेंड कर सकती है? तो सर इक्विटी वाला हो गया। अरे इनको पैसा भी तो कंपनी दे रही है, पैसा भी तो कंपनी दे रही है। तो अगर मैं कहूँ मैनेजमेंट की जो कंपेंसेशन है, that compensation depends on the financial performance of the entity, तो इसको भी तो कंपेंसेशन चाहिए, तो ये प्रेशर में आ जाएगा ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दिखाने के लिए। Significant portion of their compensation, यानी इनके बोनस, ईसॉप्स, अर्न आउट अरेंजमेंट, जो भी रहती है सब चीजें, These are contingent, these are dependent on meeting aggressive targets for stock price की कंपनी का स्टॉक प्राइस अगर डबल होगा तो तुम्हारी कंपेंसेशन भी डबल, या कंपनी के जो ऑपरेटिंग रिजल्ट्स हैं उनका मार्जिन बढ़ेगा तो भी तुमको हम पैसा देंगे, या अगर कंपनी के कैश फ्लोज इंप्रूव होंगे तो ही हम तुमको पैसा देंगे। So if the compensation is contingent upon achieving the target तो ये प्रेशर में आ जाएंगे। एंड लास्ट में सर प्रेशर और कौन लगा रहा है? टीसीडब्ल्यूजी। जो टीसीडब्ल्यूजी वो अपने नीचे वालों पे प्रेशर लगा रहा है, यानी मैनेजमेंट पे या ऑपरेटिंग पर्सोनल। तो आपने बस ये चार कंडीशंस को ध्यान में रखना है सर। क्या एज अ मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी मेरी पर्सनल फाइनेंशियल चीजें कैसे खराब होंगी, मेरी पर्सनल फाइनेंशियल सिचुएशन कैसे खराब हो सकती है कंपनी की वजह से, जब आपका पर्सनल इंटरेस्ट होगा, या तो डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट है या इनडायरेक्ट है, यानी अपनी कंपनी के लिए गारंटी दे रखी है। और फाइनेंशियल इंटरेस्ट आता है कंपेंसेशन से, प्लस इन पे प्रेशर कौन क्रिएट कर रहा है? टीसीडब्ल्यूजी। जो टीसीडब्ल्यूजी है वो मैनेजमेंट और बाकियों पे प्रेशर क्रिएट कर रही है कि आप कंपनी के टारगेट्स मीट करेंगे, जो कंपनी के सेल्स और प्रॉफिटेबिलिटी के टारगेट्स हैं आप उसको मीट करेंगे। यहां आपका इंसेंटिव और प्रेशर कंप्लीट हो जाता है। मेरी सबसे रिक्वेस्ट, फटाफट वीडियो को पॉज करो और एक बार पांच मिनट लगा के यहां तक सारी चीजों को फिर से रिवाइज कर लो। हाँ जी मित्रों, so now let's begin with the next part, that is the opportunity. Opportunity मतलब मौका, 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 मौका। सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट यही वाला है। ये कहता है कंपनी की जो नेचर ऑफ इंडस्ट्री है, जहां पे भी वो काम कर रही है या उसके ऑपरेशन है, वो उसको अपॉर्चुनिटी दे-, देते हैं to do FFR, fraudulent financial reporting. अब सर ये कैसे कैसे हो सकता है, बड़ी प्यारी प्यारी बात है, ध्यान से समझना। ये कहता है कंपनी की जो फाइनेंशियल प्रेजेंस है ना, वो ऐसी है कि वो डोमिनेट करके चलती है, वो पूरे इंडस्ट्री या सेक्टर को डोमिनेट करके चलती है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं अंबानी जी। अब ये जो अंबानी जी हैं सर, जिस भी इंडस्ट्री का पार्ट होते हैं उसको डोमिनेट कर रहे होते हैं। या आप ले लो अडानी जी, जिस भी इंडस्ट्री का पार्ट होते हैं ये उसको डोमिनेट कर रहे होते हैं। यानी ये वो लोग हैं जिस भी इंडस्ट्री में जाएंगे पूरा डोमिनेट करके चलेंगे। अब सर क्योंकि ये डोमिनेट कर पा रहे हैं, ये क्या करते हैं ना, ये उल्टी उल्टी हरकतें भी कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इनके जो सप्लायर हैं, अब सर क्योंकि सप्लायर से ये इतना माल खरीदते हैं तो ये उसके साथ क्या कर सकते हैं, उसकी जो पेमेंट टर्म्स हैं ये उसको बोल सकते हैं कि भाई जो तेरी पेमेंट टर्म्स है ना, हम उनको अपने फेवर में रखेंगे, हम तेरे को पेमेंट अपने हिसाब से देंगे। तो अगर इन्होंने इनकी पेमेंट टर्म्स अपने हिसाब से रखी तो क्या ये कंपनी की जो कैश फ्लो पोजीशन है उसको बेटर दिखा सकते हैं? हाँ सर, कैश फ्लो पोजीशन को बेटर दिखा सकते हैं। ठीक है सर। इसी तरह जो इनके कस्टमर्स हैं, कस्टमर्स हो गए, रिटेलर्स हो गए, डिस्ट्रीब्यूटर्स हो गए, ये अपने जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनको बोल सकते हैं भाई तुमको ना कम से कम इतना माल तो खरीदना ही पड़ेगा। They can decide the minimum sales quantity, कम से कम तुमको इतना माल तो खरीदना ही पड़ेगा। तो जब ये ज्यादा सेल्स दिखा देंगे अपने डिस्ट्रीब्यूटर को, तो सर ये क्या करेंगे, ये अपने रेवेन्यू को इन्फ्लेट कर सकते हैं। ये कहीं ना कहीं अपने रेवेन्यू को इन्फ्लेट कर सकते हैं, which is not at arm's length price. Generally ऐसा नहीं होता।
जनरली ऐसा नहीं होता, बट क्योंकि ये डोमिनेट कर रहे हैं तो इस वजह से ये ऐसी हरकतें कर सकते हैं और हम इनका कुछ बिगाड़ भी नहीं पाएंगे। सो, पहली चीज ये कहती है आपकी ऐसी डोमिनेंट पोजीशन है किसी इंडस्ट्री और सेक्टर में जहां पे आप डिक्टेट कर सकते हो, आप अपनी चला सकते हो जैसे वो भी अपनी चलाती थी। ये कहता है आप अपनी चला सकते हो, आप अपने टर्म्स एंड कंडीशंस को डिक्टेट कर सकते हो जो भी सप्लायर है और कस्टमर को लेके, so that you can do some non arm's length price transaction. ठीक है सर, और बताओ सर अपॉर्चुनिटीज क्या है? मैंने कहा रिलेटेड पार्टीज में जो आपकी रिलेटेड पार्टीज है ना उनके साथ मिलके तो सर आप धूम मचा सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो आपकी कोई रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, ठीक है सर, जो आपकी रिलेटेड पार्टी है वो अनलिस्टेड है, आप लिस्टेड हो, तो आप क्या करते हो ना, जब भी उससे परचेजेस करते हो कम प्राइस पे करते हो, जब भी आप उसको सेल्स दिखाते हो ज्यादा सेल दिखाते हो, तो क्या आप अपने प्रॉफिट्स को बढ़ा रहे हो और उसके प्रॉफिट्स को कम कर रहे हो? हाँ, तो जब आप अपने प्रॉफिट्स को बढ़ाओगे उसके प्रॉफिट्स को कम करोगे तो मार्केट में आपकी जा रही है अच्छी अच्छी पिक्चर। मार्केट में ऐसा दिख रहा है कि आप तो बड़ी ही प्रॉफिटेबल एंटिटी हो और उस एंटिटी से तो किसी को फर्क भी नहीं पड़ता, जो अनलिस्टेड रिलेटेड पार्टी है उससे तो किसी को फर्क ही नहीं पड़ता। तो ये कहता है significant RPTs which are not in normal course of business, जिसमें आप क्या कर रहे हो सर, जिसके थ्रू आप अपने प्रॉफिट्स को ज्यादा दिखा रहे हो। समझ गए सर। इसी तरह एक और रिलेटेड पार्टी होती है जिसका नाम होता है बिजनेस इंटरमीडियरी। ऐसी बिजनेस इंटरमीडियरी जिसका कोई क्लियर जस्टिफिकेशन नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपका जो बिजनेस इंटरमीडियरी है सर, इसमें आप क्या करते हो, आप इसमें अपनी फिक्टिशियस सेल्स दिखाते हो, आप कहीं ना कहीं यहां पे फिक्टिशियस सेल्स दिखाते हो जो बाद में सेल्स रिटर्न हो जाती हैं, जो बाद में सेल्स रिटर्न हो जाती हैं। सर इन ट्रांजैक्शंस को क्या कहते हैं, जो आज सेल करी और कल रिटर्न हो गई, या फिर आप उनसे वापस परचेज कर लेते हो, इसको कहते हैं राउंड ट्रिपिंग ट्रांजैक्शन। इसको सर क्या कहते हैं, इसको कहते हैं round tripping transaction. Oh my god. तो जो आपकी बिजनेस इंटरमीडियरी है उसके साथ भी आपने हरकतें कर ली। तो एक हो गई रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, उसके जैसे उसका एक एग्जांपल दे दो। मैंने कहा उसका एक एग्जांपल है बिजनेस इंटरमीडियरी। अब सर एक बात बताओ, इनके साथ हम कौन सी ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं? जो सबसे ज्यादा कॉमन है वो है कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन, यानी सिग्निफिकेंट, अनयूजुअल और हाईली कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन जो रोजमर्रा में कोई भी नहीं करता। प्लस आप ये तभी करते हो जब एंड ऑफ द पीरियड आ जाता है, ताकि आपको रियलिटी पता है प्रॉफिट की क्या है, अब आप उसको वैसा बना सको जैसा आप चाहते हो। आपको एंड ऑफ द पीरियड में पता होता है प्रॉफिट की रियलिटी क्या है, तो जैसा आप चाहो वैसे आप उसको ऊपर नीचे कर सकते हो। प्लस इन ट्रांजैक्शंस का कोई लॉजिक नहीं होता, इन ट्रांजैक्शंस का कोई लॉजिक नहीं होता, इनमें कोई सब्सटेंस ओवर फॉर्म वाली बात आप नहीं करते। तो एग्जाम्पल ले लो सर, यहां पे आप किसी रिलेटेड पार्टी के साथ क्या कर रहे हो, सेल्स एंड लीज बैक की ट्रांजैक्शन कर रहे हो। ओ, आपको लगा इस बार प्रॉफिट काफी कम है, आपको प्रॉफिट ज्यादा दिखाना है, तो आपने क्या करा, sales and lease back. Sales and lease back भी पता है किसको लेके, किसी मशीनरी को लेके।
अब इस सेल्स एंड लीज बैक में आपने क्या किया, जो आपने एक मशीनरी की सेल करी सर, वो सेल तो आपने कर दी हजार रुपए पे। ओ माय गॉड, इसकी कॉस्ट कितनी थी सर? इसकी कॉस्ट मान लो थी चार सौ रुपए, ठीक है सर। तो अगर आपने सेल करी हजार पे, कॉस्ट थी चार सौ, तो कितने का प्रॉफिट दिखाया? छह सौ का प्रॉफिट दिखाया। अब आपने ये मशीनरी लीज पे ले ली और जो आपने लीज रेंटल दिखाया सर, लीज रेंटल जो है वो तो अगले साल से शुरू होगा, लीज रेंटल अगले साल से शुरू होगा, और आपने मान लो लीज रेंटल दिखाया चालीस रुपए पर एनम, चालीस रुपए पर एनम। तो मैंने कहा एक बात समझना, अगर आप लीज रेंटल चालीस रुपए पर एनम का दिखाओगे और आपने प्रॉफिट दिखा दिया छह सौ का, तो क्या आपने अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को इंप्रूव कर लिया? हाँ सर, ऐसी उल्टी सीधी हरकतें होती रहती है मार्केट में, ऐसी उल्टी सीधी हरकतें होती रहती है। तो आप बस इतनी सी बात समझना, तीन चीजें जो audit पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखने, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन मैंने हेड दे दिया, इसी में तीन पॉइंट्स कवर हो जाते हैं। एक तो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, उसी का एग्जांपल है बिजनेस इंटरमीडिएरी यूज करके हरकतें करना, एंड थर्ड पॉइंट इज ऐसी ट्रांजैक्शन करना जिनका कोई सब्सटेंस ओवर फॉर्म नहीं है, यानी कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन करना at the end of accounting. So next point जो हमको यहाँ पे कवर करना है दैट इज इंटरनेशनल, यानी सर अगर रिलेटेड पार्टी से भी काम नहीं बन रहा, अगर रिलेटेड पार्टी से भी काम नहीं बन रहा तो आप इंटरनेशनल चीजों का यूज कर सकते हो। जैसे कि इंटरनेशनल में आप क्या कर सकते हो, आप अपनी कोई ब्रांच या सब्सिडरी, आप अपनी कोई ब्रांच या सब्सिडरी सर कहां रख सकते हो, इंटरनेशनल बॉर्डर्स में रख सकते हो, यानी उन ज्यूरिसडिक्शंस में, उन कंट्रीज में जहां पे काफी डिफरेंट बिजनेस एनवायरनमेंट और कल्चर है। सर डिफरेंट बिजनेस एनवायरनमेंट और कल्चर क्या है, मैंने कहा सौ बात की एक बात है, आप ऐसा मान के चलो वहां के जो कॉर्पोरेट लॉज है ना, वहां के जो कॉर्पोरेट लॉज हैं ये बड़े वीक हैं। यानी इंडिया में अगर आपको लग रहा है दिक्कत हो रही है, इंडिया में बड़ी दिक्कत हो रही है सर हेरा फेरी वाली ट्रांजेक्शंस करने में, फ्रॉड करने में, तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने बिजनेस का कोई यूनिट या ऑपरेशन ऐसी कंट्रीज में रख सकते हो जहां के कॉर्पोरेट लॉज वीक है। तो वहां पे अगर आप क्या करोगे, कुछ फ्रॉडलेंट फिक्टिशियस सेल्स करोगे या कुछ फिक्टिशियस परचेजेस वगैरह दिखाओगे, तो फिर उनको पकड़ना मुश्किल हो जाएगा। तो फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करने के लिए कई बार कंपनीज क्या करती है, वो अपने कुछ बिजनेस यूनिट्स, वो अपने कुछ ऑपरेशंस ऐसी कंट्रीज में लगाती है जहां के कॉर्पोरेट लॉज में दम नहीं है। ठीक है सर। इसी तरह आपने एक चीज तो सुनी होगी सर, किसके बारे में, टैक्स हेवन के बारे में। टैक्स हेवन जो कंट्रीज होती है उनके साथ हम ट्रांजेक्शन क्यों करते हैं, ताकि हम अपनी जो टैक्स लाइबिलिटी है, टैक्स लाइबिलिटी को शिफ्ट कर सकें। समझ गए सर, क्योंकि इंडिया में तो तीस परसेंट लगता है और वहां पे जीरो परसेंट लगता है या बहुत कम लगता है। तो आप हमेशा चाहोगे जो आपकी इनकम है वो ऐसी कंट्रीज में शिफ्ट हो जहां पे टैक्स लाइबिलिटी कम है। तो ये कहते हैं कंपनी ने क्या कर रखा है, सिग्निफिकेंट बैंक अकाउंट, सब्सिडरी या ऑपरेशंस रख रखे हैं टैक्स हेवन ज्यूरिसडिक्शन, जिसका कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, जिसका कोई भी लॉजिक नहीं है। तो मैंने कहा ये भी एक तरीका है फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करने का। तो अभी तक हमने क्या क्या किया सर अपॉर्चुनिटीज में, सबसे पहले तो कंपनी अपने, अ, अपनी टर्म्स को डिक्टेट करती है, डोमिनेंट कंट्रोल रखती है, जिस वजह से ये सप्लायर और कस्टमर्स पे अपनी चलाती है। इतनी सी बात समझ लेना, ठीक है सर। फिर रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में आपने बोलना है related party transaction outside normal course of business, और उसकी दो बातें कर लेना। एक तो example of related party business intermediary, जिसका भी कोई बिजनेस जस्टिफिकेशन नहीं है और आप उसके थ्रू भी अपनी सेल्स को बस इन्फ्लेट कर रहे हो, जिसका एग्जांपल मैंने आपको दिया था राउंड ट्रिपिंग ट्रांजैक्शन। इसके अलावा कॉम्प्लेक्स ट्रांजैक्शन कर रहे हो at the end of the period, ताकि अगेन आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की एक गुडी पिक्चर दिखा सको। फिर इंटरनेशनल में आप दो चीजें बोल सकते हो सर, क्या, या तो अपने बिजनेस यूनिट ही हमने ऐसी इंटरनेशनल ज्यूरिसडिक्शन में लगाया जहां पे वीक कॉर्पोरेट लॉज है, यानी you can say having a different culture और डिफरेंट बिजनेस एनवायरनमेंट, या आप अपने अपने बैंक अकाउंट्स या सब्सिडरी ऐसी कंट्रीज में रखे जो टैक्स हेवन ज्यूरिसडिक्शन है, यानी वहां पे टैक्स लॉज पे टैक्स रेट्स काफी कम लगते हैं। अब सर ये अकाउंटिंग एस्टिमेट्स वाली बात क्या है, तो अकाउंटिंग एस्टिमेट्स में आप बस इतनी सी बात समझ लो सर, अकाउंटिंग एस्टिमेट्स में मैनेजमेंट के पास अपॉर्चुनिटी कैसे है, क्योंकि आपको एक बात पता है accounting estimates are based on management judgement. तो जहां मैनेजमेंट की जजमेंट है, मैनेजमेंट कहेगी तो मेरी जजमेंट है, तो वो अपनी जजमेंट के अकॉर्डिंगली अकाउंटिंग एस्टिमेट्स को ऊपर नीचे कर सकती है। तो अगर सपोज उसने डिस्काउंट रेट मान लो बढ़ा दिया, अगर उसने डिस्काउंट रेट बढ़ा दिया तो जो एसेट की प्रेजेंट वैल्यू है वो कम निकलेगी, अगर उसने डिस्काउंट रेट कम कर दिया तो जो एसेट की प्रेजेंट वैल्यू है वो ज्यादा निकलेगी। तो आपने बस इतनी सी बात समझनी है, एसेट्स, लायबिलिटीज, रेवेन्यू, एक्सपेंसेस, जहां पे भी एस्टिमेट्स लगते हैं या जहां पे भी एस्टिमेट्स होते हैं वहां पे सर जजमेंट होती है, और ये जो जजमेंट है इनको आपके लिए चेक करना बड़ा मुश्किल होता है, because it is very tough to understand what is the management's intention. Management का इंटेंशन पकड़ना काफी टफ हो जाता है। क्या ये बात समझ आती है? अब सर एक बात पकड़ना, इन्होंने बहुत छोटी सी बात यहाँ पे और कर रखी है जिसको आपने ध्यान रख के चलना है। कई बार ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के साथ भी इशू होता है। अब ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कैसा है इसके बारे में क्या बात ध्यान रखनी है, again from case study point of view ध्यान रखना। सपोज मान लो ये जो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर होता है इसको हम दो तरीकों से बांटते हैं, एक होता है अथॉरिटी, एक होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी। यानी ऑर्गेनाइजेशन में कैसे अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी बटी हुई है इसको ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर बोलते हैं, ठीक है सर। तो ये कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन जो है ना उसमें ये समझ ही नहीं आ रहा कि कंट्रोलिंग इंटरेस्ट किसके पास है। सर कंट्रोलिंग इंटरेस्ट किसके पास है, यानी ये तो खुले में दिख जाएगा इसकी शेयर होल्डिंग किसके पास है। देखो कंट्रोलिंग इंटरेस्ट हमेशा शेयर होल्डिंग से नहीं आता, यानी अगर कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके शेयर्स तो किसी और के पास है, ठीक है सर, प्लस इसके जो डिसीजन है, जो इसकी डिसीजन मेकिंग है, जो बोर्ड है वो कोई और होल्ड कर रहा है, तो ऐसा आप कह सकते हो तू ओनर कोई और है, डिसीजन मेकिंग कोई और ले रहा है, तो अल्टीमेटली सर क्या होगा, कंट्रोलिंग इंटरेस्ट पता करना बड़ा टफ हो जाएगा, ठीक है सर। इसी तरह मैं बोलूं आपको क्या हो रहा है sir, overly complex organisation structure है। ओवरली कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है मतलब there are different managerial lines of authority. अगर different managerial lines of authority है तो मतलब सीईओ भी डिसीजन ले रहा है। इसी तरह इस कंपनी में सर क्या है, कोई मैनेजिंग डायरेक्टर भी है, ये भी डिसीजन लेता है। अब ये दोनों की मान लो कभी चलती नहीं, तो इनके जो नीचे वाला बंदा है वो डिसीजन ले रहा है। तो अगर different managerial lines of authority होंगी या इन्होंने कोई अनयूजुअल लीगल एंटिटीज बना रखी है जो कंपनी के बिहाफ पे डिसीजंस ले रही है, it will be very difficult. अब सर ये जब दो चीजें खराब होंगी ना, ऑर्गेनाइजेशन कभी भी तमीज से काम नहीं कर पाएगी और लोग ऑर्गेनाइजेशन में रुकेंगे नहीं, लोग ऑर्गेनाइजेशन में रुकेंगे नहीं, यानी it will lead to high turnover, high turnover of the management, legal council और टीसीडब्ल्यूजी। तो अगेन बस ये तीन पॉइंट्स को ध्यान में रख के चलना, not that important, you should just know कि हाँ ये भी एक चीज है, एक इंडिकेशन है कि ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर अनस्टेबल हो रहा है एंटिटी का। इसके अलावा ये कह रहे हैं इंटरनल कंट्रोल्स भी कभी-कभार खराब दिखते हैं, तो जब भी इंटरनल कंट्रोल्स खराब है it is opportunity to do fraud. पहली चीज कहता है इनएडिक्वेट मॉनिटरिंग ऑफ कंट्रोल, कोई बंदा आके कंट्रोल्स को देखता ही नहीं है। सर मॉनिटरिंग नहीं हो रही, इसका मतलब क्या है? हो सकता है एंटिटी ने इंटरनल audit फंक्शन लगा ही नहीं रखा, क्योंकि इंटरनल audit फंक्शन ही नहीं है तो कोई चेक ही नहीं करना इंटरनल कंट्रोल्स तमीज से काम कर रहे हैं कि नहीं। इसके अलावा सर क्या है, हाई टर्नओवर रेट्स, लोग रुकते ही नहीं है, लोग रुकते ही नहीं है। जो अकाउंटिंग वाले लोग हैं वो चले जाते हैं, क्यों? क्योंकि उन पे प्रेशर डाला जाता होगा, उन पे प्रेशर डाला जाता होगा गलत गलत अकाउंटिंग करने का। जो इंटरनल audit वाले लोग हैं वो भी चले जाते हैं, क्यों? क्योंकि उन पे प्रेशर डाला जाता होगा कि तुम हमारी डेफिशिएंसीज को रिपोर्ट मत करो। आईटी स्टाफ वाले भी चले जाते हैं, उन पे भी प्रेशर डाला जाता होगा कि आईटी के कंट्रोल्स में जो कमियां हैं उनको आगे मत आने दो। तो ये कह रहा है कि इन सब लोगों पे प्रेशर डाल डाल के इनको निकाला गया है, तो कहीं ना कहीं देयर इज अपॉर्चुनिटी कि यहाँ पे फ्रॉड हो रहा होगा। एंड लास्ट में सर ये कह रहा है एंटिटी के जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है, अकाउंटिंग सिस्टम्स है, दीज आर नॉट इफेक्टिव। तो मैं सिंपल सी बात बोलता हूँ, अकाउंटिंग करने के लिए लोग भी नहीं है, सिस्टम भी नहीं है। अकाउंटिंग करने के लिए लोग भी नहीं है, सिस्टम भी नहीं है। तो ये बात आपने इंटरनल कंट्रोल कंपोनेंट्स में ध्यान रखनी है। How can a internal control component be deficient? Sir सबसे पहले तो कंट्रोल्स को कोई मॉनिटर ही नहीं कर रहा, इंटरनल audit फंक्शन ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो चला गया। क्यों नहीं है? क्योंकि वो चला गया, यानी there is a high turnover rate. मैं कहता हूं इंटरनल ऑडिटर क्या, अकाउंटिंग वाले भी चले गए और अकाउंटिंग सिस्टम भी नहीं है, और जो अकाउंटिंग सिस्टम है वो भी कहीं ना कहीं नहीं है। ये तीनों बातों को आप इसमें ध्यान रख के चलेंगे। यहां हमारा जो अपॉर्चुनिटी वाला पार्ट है वो कहीं ना कहीं कंप्लीट हो जाता है। So I hope all these examples are crystal clear to all of you. Last में सर आ जाता है एक टॉपिक जिसका नाम है एटीट्यूड और रैशनलाइजेशन। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी पांच मिनट एक बार वीडियो को पॉज करके अपॉर्चुनिटी वाले पॉइंट्स को एक बार फटाफट गो थ्रू कर लो। हाँ जी मित्रों, अब आ जाओ सर एटीट्यूड पे। एटीट्यूड के साथ क्या दिक्कत है? मैंने कहा मैनेजमेंट के एटीट्यूड के साथ दिक्कत है। जो मैनेजमेंट है ये सर हवा में उड़ रहा है, बहुत ज्यादा हवा में उड़ रहा है। कहता है हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, शेयर प्राइस को डबल कर देंगे, फाइव टाइम्स कर देंगे। यानी there is excessive interest, excessive interest, ज्यादा ही उतावलापन आ गया मैनेजमेंट पे इन मेंटेनिंग और increasing the stock price. Sir खुद तो एक्साइटेड है ही, खुद तो एक्साइटेड है ही, ये दूसरों को भी, दूसरों को भी ज्यादा एक्सपेक्टेशंस क्रिएट कर रहा है। ये कह रहा है practice of the management by committing, अलग ही कमिटमेंट कर रहा है। ज्यादा कमिटमेंट करेगा ना तो इस पे प्रेशर आ जाएगा, ज्यादा कमिटमेंट करेगा तो इस पे इंसेंटिव और प्रेशर वाला प्रेशर आ जाएगा। कमिटमेंट कर देता है एनालिस्ट को, क्रेडिटर्स को, थर्ड पार्टीज को, हम धूम मचा देंगे, बड़े बड़े फोरकास्ट दे रहा है कि टर्नओवर डबल हो जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा। अब सर खुद को तो मिर्ची लगी रही है, दूसरों को भी लगा रहा है, एंड दोनों के साथ साथ, दोनों के साथ साथ सर क्या कर रहा है, जब ये चीजें अचीव नहीं होती तो उल्टे सीधे हरकतें करता है। यहां लिखो, अगर ये दोनों चीजें अचीव नहीं होती तो सर क्या करता है, इन दोनों चीजों को अचीव करने के लिए उल्टी सीधी हरकतें करता है। यानी there is a interest by the management to employ inappropriate means, गलत गलत हरकतें कर रहा है ताकि इन, ये क्या कर सके, to minimise the reported earnings for tax motivated reason. ये कह रहा है बड़े बड़े टारगेट करके ये क्या करता है, उल्टी सीधी हरकतें करता है ताकि ये अर्निंग्स को मिनिमाइज कर सके, ताकि टैक्स भी कम दे सके। मैंने कहा ठीक है सर, आपको कैसे पता ये उल्टी सीधी हरकतें करता है? पुरानी हिस्ट्री है, इसकी पुरानी आदतें हैं, तो ध्यान रखना। अगला पॉइंट क्या है सर, पुरानी आदतें। पुरानी आदत का क्या मतलब है सर? पुरानी आदत का मतलब है there is a known history कि ये लोग जो सिक्योरिटी लॉज होते हैं, सिक्योरिटी लॉज जैसे इंडिया में सेबी की रेगुलेशंस हैं या जो बाकी लॉज एंड रेगुलेशंस हैं उनको वायलेट वगैरह करके चलते हैं। कई बार मैनेजमेंट फ्रॉड के लिए पकड़ा गया है, क्लेम्स हैं कंपनी के अगेंस्ट, इन्होंने वायलेट किए laws and regulation. And sir जब इंसान पकड़ा जाता है ना उसका मोराल कम हो जाता है, जब इंसान पकड़ा जाता है उसका मोराल कम हो जाता है, यानी ही इज लेस मोटिवेटेड। तो जब आपका मोटिवेशन कम हो जाता है ना तो आप उल्टी सीधी हरकतें करने लगते हो। So low morale among the senior management. तो एटीट्यूड में बस आपने ध्यान रखना है, अगर आपके केस स्टडी में क्वेश्चन में ऐसा लिखा है कि मैनेजमेंट बड़े-बड़े वादे कर रहा है, मैनेजमेंट बड़े-बड़े वादे कर रहे हैं एनालिस्ट से, तो इसका मतलब इसका एटीट्यूड खराब है। अगर मैनेजमेंट को खुद को बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है कंपनी के शेयर प्राइस को ऊपर ले जाने में, अर्निंग्स को ऊपर ले जाने में, अगेन उसके एटीट्यूड के साथ दिक्कत है। अब सर इन दोनों के साथ अगर मैं, अगर मैनेजमेंट टैक्स बचाने के लिए कम अर्निंग्स दिखाता है इनअप्रोप्रिएट तरीके से, तो भी सर क्या है, तो भी उसका, uh, यू कैन से एटीट्यूड के साथ दिक्कत है। अब एक बात बताओ, इनअप्रोप्रिएट मींस जब ये करेगा, आपको कैसे पता इनअप्रोप्रिएट मींस करता है? पुरानी आदत है, यानी there is a known history की मैनेजमेंट कंप्लाई नहीं करता लॉज एंड रेगुलेशन से, फ्रॉड करता है और टीसीडब्ल्यूजी भी फ्रॉड करती है। एंड लास्ट में sir there is a low morale in the management, यानी अगर मैनेजमेंट का मोटिवेशन कम है तो इनका एटीट्यूड भी खराब रहेगा। इस तरह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट ठीक से नहीं बनाएंगे। अब सर ये जो अदर्स वाले फैक्टर्स हैं, मेरी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, इनको रीड करके चलना, बिकॉज इनसे भी कहीं ना कहीं केस स्टडी बेस में कोई ना कोई एक लाइन उठा के ऐसे क्वेश्चन बना सकता है। फॉर एग्जाम्पल सर पहली चीज ये क्या कहता है, कम्युनिकेशन, इंप्लीमेंटेशन, सपोर्ट और enforcement of entities values. Entity में किस तरह के संस्कार हैं उस पर डिपेंड करेगा कि कंपनी में फ्रॉड हुआ कि नहीं। यानी एंटिटी क्या वैल्यूज कम्युनिकेट कर रही है, क्या वो एथिकल स्टैंडर्ड्स कम्युनिकेट कर रही है, या फिर वो इनअप्रोप्रिएट वैल्यूज, गंदे गंदे संस्कार, गंदे गंदे एथिकल स्टैंडर्ड्स कर रही है, विच आर नॉट इफेक्टिव। इसके अलावा सर ये कहता है कि जो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, जो हमारी अकाउंटिंग पॉलिसीज हैं, एस्टिमेट्स हैं, ये किसको बनाने चाहिए सर? अकाउंटिंग पॉलिसीज और एस्टिमेट्स बनाने चाहिए फाइनेंशियल वाले लोगों को, जो फाइनेंस के लोग हैं उनको बनाने चाहिए। बट हमारे केस में कौन बना रहे हैं? नॉन फाइनेंशियल लोग। तो ये भी सर किस में आ जाएगा? ये भी एटीट्यूड का पार्ट बन जाएगा। ठीक है सर, एटीट्यूड का पार्ट क्यों? क्योंकि अगर कंपनी का एटीट्यूड ठीक रहेगा तो सही लोगों को कर, काम करवाएगी ना, सही लोगों से काम कराएगी। नॉन फाइनेंशियल लोगों को क्या पता अकाउंटिंग पॉलिसी क्या होती है, अकाउंटिंग एस्टिमेट क्या होते हैं। हाँ सर, इसी तरह अगर ऑडिटर ने अगर ऑडिटर ने इंटरनल ऑडिटर या स्टैट्यूटरी ऑडिटर ने उनके इंटरनल कंट्रोल में कोई कमी निकाली, कोई सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी निकाली और मैनेजमेंट ने उसको इग्नोर कर दिया, मैनेजमेंट ने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया, इसका मतलब मैनेजमेंट का एटीट्यूड खराब है। इसी के ऊपर मैं आपको अभी थोड़ी देर में क्वेश्चन कराने वाला हूं, रेडी रहना। ठीक है सर। इसके अलावा ये क्या कहता है, जो ओनर्स और मैनेजमेंट है, कहते हैं सेपरेट लीगल एंटिटी कॉन्सेप्ट गया भाड़ में। सेपरेट लीगल एंटिटी कॉन्सेप्ट गया भाड़ में, यानी एंटिटी का पैसा हमारा पैसा, हम एंटिटी के पैसे से ही पर्सनल एक्सपेंसेस भी कर लेंगे। कई बार जो शेयर होल्डर्स हैं उनके अंदर डिस्प्यूट रहता है in a closely held entity. Closely held entity यानी ये प्राइवेट कंपनी है, इसमें गिने चुने शेयर होल्डर हैं, वो एक दूसरे से लड़ते रहते हैं। सर लड़ते कौन लोग हैं? जिनके साथ एटीट्यूड वाले इश्यूज होते हैं। इन पॉइंट्स को आप जितना फील से पढ़ोगे उतना आसानी रहेगी एग्जाम में क्लिक करने के लिए कि ये कौन सा पॉइंट है, क्या ये प्रेशर वाला पॉइंट है, क्या ये अपॉर्चुनिटी वाला पॉइंट है, या ये एटीट्यूड वाला पॉइंट है। एंड लास्ट में आता है sir recurring attempts by the management to justify inappropriate accounting on the basis of materiality. यानी जब भी हम उनके अकाउंट्स में गलती निकालते हैं तो मैनेजमेंट बोलती है इग्नोर करो, ये मटेरियल नहीं है। मैनेजमेंट कहती है गलती को इग्नोर करो, ये मटेरियल नहीं है सर, ये गलत एटीट्यूड है। कोई भी गलती होनी क्यों चाहिए, कोई भी गलती फाइनेंशियल स्टेटमेंट में होनी क्यों चाहिए? तो अगर मैनेजमेंट छोटी छोटी गलतियों को सबको बोल रही है ऑडिटर को इग्नोर करो क्योंकि मटेरियल नहीं है, कहीं ना कहीं एटीट्यूड के साथ इश्यूज है। मैं ये नहीं कह रहा ये सब चीजें होंगी तो फ्रॉड होगा, but these are just a indicator, कहीं ना कहीं इनकी वजह से फ्रॉड हो सकता है। And last topic of it is relationship between the management and auditor. ये कहते हैं कई बार मैनेजमेंट और ऑडिटर की रिलेशनशिप खराब हो जाती है। सर कब? चार रीजंस की वजह से। सबसे पहले जब मैनेजमेंट का डोमिनेटिंग बिहेवियर होगा, वो ऑडिटर की रिस्पेक्ट नहीं करेगी, बोलेगी मेरे को सब आता है, मेरे को सब आता है, तुम मेरी सुनो। तो अगर मैनेजमेंट का डोमिनेटिंग बिहेवियर है सर, डोमिनेटिंग बिहेवियर इस तरह से, वो ऑडिटर को कहती है तुम अपना स्कोप कम करो, तुमको हम ज्यादा एविडेंस वगैरह नहीं देंगे। ठीक है सर। इसी तरह सर वो क्या कहती है, वो कहती है कि हम बताएंगे तुमको कौन से बंदे को audit एंगेजमेंट में लगाना चाहिए, यानी द सिलेक्शन और continuance of personnel assigned और कंसल्टेड ऑन audit एंगेजमेंट। वो कहते हैं हम बताएंगे किस बंदे के साथ तुमको ये सब बातें करनी है। Again it is a dominating behaviour of the management. ठीक है सर। इसके अलावा मैनेजमेंट क्या कर रही है, अनरीजनेबल डिमांड डाल रही है, यानी आज उन्होंने एविडेंस दिया, कल बोल रहे हैं audit रिपोर्ट दे दो, आज एविडेंस दिया, कल बोल रहे हैं audit रिपोर्ट दे दो, यानी unrealistic time constraints on the auditor to कि भाई जल्दी से जल्दी audit कंप्लीट करो सर, ये भी अलाउड नहीं है। इसके अलावा सर जब ये सब चीजें होंगी तो दोनों में बहुत लड़ाइयां होंगी, जल्दी जल्दी लड़ाइयां होंगी, इसको कहते हैं frequent disputes. Frequent disputes with the current और प्रीडिसेसर ऑडिटर, किसको लेके, अकाउंटिंग को लेके, ऑडिटिंग को लेके और reporting matters. And last point is restrictions on the auditor. कई बार ऑडिटर पे रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही है, सर किस चीज को लेके कि वो कहीं ना कहीं लोगों को एक्सेस नहीं कर सकते, इंफॉर्मेशन को एक्सेस नहीं कर सकते या टीसीडब्ल्यूजी से कम्युनिकेट नहीं कर सकते। बट मैनेजमेंट ने वादा किया था, ऐसे 210 में हमने देखा था मैनेजमेंट ने वादा किया था to provide the auditor with आउ all information, additional information, unrestricted access. तो अगर वो रिस्ट्रिक्शंस लगाएंगे तो ये भी सर इनकी रिलेशनशिप को खराब कर देगा। तो रिलेशनशिप कैसे खराब होती है सर? जब मैनेजमेंट डफर होती है। मैं तो इसको ध्यान में रखता हूं ऐसे, जब मैनेजमेंट डफर होती है तो सर रिलेशनशिप खराब हो जाती है। ड-, डफर मतलब dominating behaviour of the management. You का मतलब है unreasonable targets on the auditor, कहीं ना कहीं उनके ऊपर आप अनरीजनेबल डिमांड्स डाल रहे हो। एफ का मतलब है जब हरकतें ऐसी होंगी तो बार-बार लड़ाई होगी, उसको कहते हैं फ्रीक्वेंट डिस्प्यूट्स। एंड लास्ट में आर का मतलब है restrictions imposed on the auditor. तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपके एटीट्यूड वाले हो गए। सबसे पहले एटीट्यूड वाले पॉइंट्स क्या थे सर? बहुत ज्यादा खुद को इंटरेस्ट है, खुद के साथ साथ दूसरों का भी इंटरेस्ट पैदा कर रहे हैं, और जब ये दोनों इंटरेस्ट हो जाते हैं तो गलत हरकतें करने लगते हैं, यानी inappropriate means to manage their earnings, to manage their taxation. ठीक है सर, ये हमको कैसे पता गलत हरकतें करते हैं सर? पुरानी आदत है। There is a known history of the management for non compliance with laws and regulation. And last में सर जब ये सब हरकतें करते हैं तो इनका मोराल कोई ज्यादा अच्छा नहीं लेगा, low morale of the management. फिर अदर्स में सर क्या थे? अदर्स में आपने बस इनको रीड करके चलना है और कुछ भी नहीं है इसमें। अब सर मैनेजमेंट और ऑडिटर की रिस-, अ, रिलेशनशिप कब खराब होती है? जब मैनेजमेंट डफर है। डफर मतलब dominating behaviour of the management. उसके बाद sir unreasonable demand on the auditor, frequent disputes between the management and auditor, and R का मतलब है रिस्ट्रिक्शंस ऑन द ऑडिटर। अब सारे बच्चों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है सर, क्या now come to your question bank. जो आपके पास, अगर आपके पास सितंबर 23 का एडिशन है तो आपका जो चैप्टर नंबर 20 है ना ऐसे एड ऑन, उसमें आपका एस ए 240 के जो क्वेश्चन है आप उस पर आ जाओ। अगर आपके पास मार्च 23 एडिशन का क्वेश्चन, मार्च 23 सॉरी मार्च 24 एडिशन है क्वेश्चन बैंक का, तो आपके एस ए 240 में ही आपको पीछे मिल जाएगा। ठीक है, come to the question bank fast, आ जाओ। हाँ जी मित्रों, तो सबसे पहला क्वेश्चन है सर किसको लेके? Decor limited. It is presently engaged in the manufacturing of fabrics, कहीं ना कहीं कपड़े का काम है और इसका मन है नया प्लांट लगाने का for manufacturing of special kind of fabric, जिसका अलग ही टेक्सचर और अलग ही फील होगी। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कंपनी क्या लगाना चाहती है? नया प्लांट लगाना चाहती है। This kind of fabric has become a hit with the retail customer. Retail customer को ये फैब्रिक बहुत पसंद है। अब सर इस प्लांट को लगाने के लिए company needs to set up the plant जिसके अंदर बहुत सारा कैपिटल आउटले होगा। कैपिटल आउटले मतलब बहुत पैसे लगेंगे, so that they are able to stay competitive in the market. आप कंपनी के ऑडिटर हो और आपने देखा कंपनी का जो रेवेन्यू है ना वो इस साल 1000 करोड़ हो गया और जो कि पिछले साल 750 करोड़ था। जब आपने audit स्टार्ट किया तो आपने देखा प्लांट कैपेसिटी में कोई चेंज ही नहीं है, एंड जो इंफॉर्मेशन है to set up the new plant ये आपको पता चली कंपनी के पर्सोनल से। आप मुझे बताओ इससे कैसे डील करोगे? आप मुझे बताओ इससे कैसे डील करोगे सर? 750 करोड़ से 1000 करोड़ कोई छोटा अमाउंट नहीं है। यानी अगर कंपनी ने अपना रेवेन्यू 750 करोड़ से 1000 करोड़ किया तो सर ऐसा क्यों किया होगा? एक इंफॉर्मेशन है, कंपनी को प्लांट लगाना है। अगर प्लांट लगाना है तो पैसे चाहिए, पैसे चाहिए यानी इक्विटी और डेट फाइनेंसिंग चाहिए। कोई इक्विटी और डेट फाइनेंसिंग कब देगा? जब कंपनी के फाइनेंशियल्स अच्छे होंगे। So chances are very high, chances are very high कि कंपनी ने अपना रेवेन्यू इन्फ्लेट किया है। सर अब क्यों किया है? तीन रीजन बताओ।
तीन रीजन क्या थे? रियो। रियो का क्या मतलब है? आर फॉर रैशनलाइजेशन, एटीट्यूड और रैशनलाइजेशन। क्या यहाँ एटीट्यूड की गलती है? नहीं सर, एटीट्यूड का तो कोई इशू ही नहीं है। आई फॉर इंसेंटिव और प्रेशर। क्या मैं बोल दूँ कंपनी पे प्रेशर है प्लांट खरीदने का, कंपनी पे प्रेशर है पैसे उठाने का ताकि वो प्लांट खरीद सके? Answer is yes sir, pressure है। तो आप यहाँ पे सिंपल सी बात बोलोगे सर कंपनी के ऊपर प्रेशर है। ये आपको कैसे पता लगा सर? हमें फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के रिस्क फैक्टर्स की बात करनी है, क्वेश्चन में लिखा है। Discuss how you will deal with the above situation as a auditor, paying special attention to the risk of material misstatement due to fraudulent financial reporting. तो अगर आपने एग्जामिनर को बता दिया सर क्या, पहले बताओ फैक्ट्स ऑफ द केस, फिर बोलो there is a excessive pressure on the management कि वो फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करे ताकि वो रोजी रोजी गुडी गुडी पिक्चर दिखा सके। This is a fraud risk factor जो ऑडिटर को इवेल्युएट करना चाहिए। अब सर रेवेन्यू की टेस्टिंग कैसे करें? अब हम रेवेन्यू की टेस्टिंग कैसे करें? तो सारे बच्चे देखो ये क्या कहता है, auditor can consider the above fraud risk factor for risk of material misstatement. ठीक है सर, अब मुझे एक बात बताना, जब किसी कंपनी में फ्रॉड है ओ, तो आपके पास टेस्टिंग के लिए क्या-क्या प्रोसीजर हैं? सर ऐसे 330 ने सिखाए थे फर्दर audit प्रोसीजर, उन्हीं को कहते हैं टेस्टिंग। इसमें आते दो फर्दर audit प्रोसीजर, एक तो प्रोसेस को चेक कर लो जिसको कहते हैं टेस्ट ऑफ कंट्रोल, और अमाउंट्स को चेक कर लो जिसमें आते दो प्रोसीजर, एक आता है आ, इस अमाउंट्स वालों को बोलते हैं सब्सटेंटिव audit प्रोसीजर, इसी के अंदर आ जाते हैं आपके टेस्ट ऑफ डिटेल्स और एनालिटिकल प्रोसीजर। क्या ऐसा ही होता है? हाँ सर। जो कंपनी फ्रॉड कर रही है क्या वो डॉक्यूमेंट्स में भी हेराफेरी कर देगी? हाँ। तो टेस्ट ऑफ डिटेल्स गया भाड़ में, तो हम क्या कर सकते हैं सर? हम टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स कर सकते हैं और एनालिटिकल प्रोसीजर। अच्छा एक बात बताओ, वो कौन सा एनालिटिकल प्रोसीजर होता है जो audit में डेटा एनालिटिक्स यूज करके होता है? सर उसको बोलते हैं CART, computer assisted audit technique. तो आप ये तीनों चीजें कर सकते हो, test of control, analytical procedure और एनालिटिकल प्रोसीजर में भी to be specific computer assisted audit technique. तो यहां देखो ये क्या कहता है, auditor will perform substantive analytical procedure, computer assisted audit technique plus आप कंट्रोल्स को टेस्ट करोगे of the revenue. Sir test of details क्यों नहीं? क्योंकि कंपनी फ्रॉड है तो डॉक्यूमेंट्स में हेराफेरी कर सकती है। इसी तरह से आ जाओ question number 2, CA Ridhima. Internal auditor of Track Store Limited has pointed out deficiencies in the internal control. इसने दो डेफिशिएंसीज निकाली है सर, किसमें? एक तो रिसीवेबल्स में, एक कस्टमर्स में, कि जो कस्टमर्स हैं उनको ज्यादा क्रेडिट लिमिट दी जा रही है based on their track record. ठीक है सर, उनकी कस्टमर की क्रेडिट लिमिट का कोई रिव्यू नहीं होता, प्लस रिसीवेबल्स का रिकंसिलेशन नहीं होता एट द स्टिपुलेटेड इंटरवल। एक बात बताओ, ना तो आप अपने डेटर्स पे ट्रैक रख रहे हो, ना आप अपने कस्टमर्स की क्रेडिट लिमिट पे ट्रैक रख रहे हो, तो क्या होने वाला है सर? डेटर्स बढ़ने वाले हैं, डेटर्स बढ़ने वाले हैं, और हो सकता है, हो सकता है कि सर बैड डेट्स भी बढ़ जाए। इसी के साथ कंपनी के जो बैड डेट्स हैं सर, वो बैड डेट्स भी बढ़ जाएंगे। तो एज अ बताओ, ये कहता है statutory auditor of the company को पता चला कि कंपनी ने इस पे कोई एक्शन नहीं लिया है, कोई आपको गलती निकाल के दे रहा है और कंपनी एक्शन नहीं ले रही, तो सर ये कौन सा फैक्टर होगा? रियो में बताओ, एटीट्यूड और रैशनलाइजेशन? Answer is yes. हमने भी एटीट्यूड और रैशनलाइजेशन में ये वाला पॉइंट पढ़ा था, अगर आपको ध्यान रहे। इधर देखो, Management failing to remedy the significant deficiency in internal control, sir attitude का इशू है, ये भी कहीं ना कहीं एटीट्यूड का इशू है। तो दोस्तों सर इसमें क्या होगा, आप सिंपल सी बात बोलो, ये दिखाता है मैनेजमेंट का करेक्टर खराब है। इट रिफ्लेक्ट्स की एटीट्यूड, करेक्टर और एथिकल वैल्यूज इंटेंशनली वो डिसऑनेस्ट एक्ट कमिट करना चाहते हैं। ये जो इनका फेलियर हुआ है, ये जो इनका फेलियर हुआ है to rectify a known deficiency, sir ये क्या है, ये कहीं ना कहीं एक पोटेंशियल देता है फ्रॉड को, ठीक है सर। एटीट्यूड वाली बात, it is a fraud risk factor related to fraudulent financial reporting, ये आ गया, ठीक है सर। इसके बाद आप सर क्या बोलोगे, इसके बाद आप बोलोगे it can lead to intentional misstatement, क्योंकि जब आप रिव्यू नहीं करोगे कस्टमर्स को, it can lead to companies funds tying with the risky customer due to collusion. हो सकता है मैनेजमेंट और कस्टमर्स मिले हुए हों, so this is a fraud risk factor of fraudulent financial reporting. तो आपने बस इतना ध्यान रखना है सर, क्या ये एटीट्यूड का इशू है, ये कहीं ना कहीं दिखाता है एंटिटी का करेक्टर और एथिकल वैल्यू सही नहीं है, एंड इस वजह से सर क्या हो सकता है, कंपनी के फंड्स डेटर्स में फंस जाएंगे और हो सकता है कस्टमर्स और मैनेजमेंट मिली हुई हो। So that's why it is a fraud risk factor of fraudulent financial reporting. तो यही दो क्वेश्चन है जो आईसीएआई ने दे रखे फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को लेकर और उसके रिस्क फैक्टर्स को लेकर। तो मेरी आपसे बस ये रिक्वेस्ट रहेगी, जितने भी रिस्क फैक्टर्स हैं उनको बस दस पंद्रह मिनट लगा के एक बार फटाफट गो थ्रू कर लेना, ठीक है। ज्यादा इसमें मेरे को नहीं लगता रट्टा लगाने की नीड है, just have that conceptual clarity so that अगर एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस आए you are able to deal with it. Thank you so much for attending this session. अगर अच्छा लगा तो do let me know in comments, and yes, यूं ही खुशी खुशी मन लगाकर पढ़ते रहें, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। ऑल द बेस्ट, लगे रहो मित्रों।